Hello viewers, program Breaking Barriers, मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। एक ब्रेक के बाद मैं आपके सामने हूं और बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको ये नहीं पता कि मैं इतने दिन आपके लिए प्रोग्राम क्यों नहीं कर पाई, जबकि बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो ये जानते हैं कि मुझे ये ब्रेक क्यों लेना पड़ा। मैंने अपने कम्युनिटी टैब में वो लिख दिया था कि मुझे ये ब्रेक क्यों लेना पड़ा है और मैं कुछ दिन प्रोग्राम्स नहीं कर पाऊँगी, लेकिन बहुत सारे व्यूवर्स ऐसे हैं कि जो कम्युनिटी में जाकर नहीं देखते तो वो पूछते रहे कि क्या हुआ है और आप प्रोग्राम क्यों नहीं कर रहे हैं। मुझे ये ब्रेक लेना पड़ा क्योंकि इस दौरान मुझे अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा गम देखना पड़ा है। My brother died, it was sudden death. वो एक जवान मौत जो होती है वो एक बहुत बड़ा झटका होती है। और मैं प्रोग्राम इसलिए भी नहीं कर रही थी कि मुझे जो अल्फाज मैं बोल रही हूँ वो बोलने पड़ेंगे, कि मैंने ये कभी सोचा नहीं था कि मैं अपने किसी प्रोग्राम में अपने लोगों को, अपने फॉलोअर्स को मुझे ये बताना पड़ेगा कि आ, मेरे भाई की डेथ की वजह से जो है मैं इतने दिन आपके सामने हाजिर नहीं हो सकी। तो आ, कहते हैं कि माँ बाप के जो चले जाना है वो बहुत बड़ा गम और दुख होता है। और अभी तक मुझे भी यही पता था कि मेरे वालिदैन जब इस दुनिया से गए थे तो उसके बाद से लेकर अभी तक सबसे बड़ा दुख जो है वही था, लेकिन ये उससे कहीं ज़्यादा बड़ा दुख है। जो मौत ऐसी होती है जिसके मुतालिक आप सोच नहीं सकते कि ऐसा भी हो सकता है। जैसा कि मैंने बताया कि मेरे भाई को कोई बीमारी नहीं थी और वो बस एक दिन, कुछ दिन से उनकी कमर में दर्द थी और वो चला गया दिखाने के लिए, तो पता चला कि प्लेटलेट्स जो हैं बहुत कम हो गए हैं। लेकिन उसके ऊपर भी डॉक्टर्स ने कोई ऐसी ऐसा इतना वो नहीं किया, वो उसकी दवाइयाँ ली और दो चार दिन के बाद तबीयत दोबारा ख़राब हुई और दिखाने के लिए वो चला गया। और उसके बाद अगले दिन जो है उन्होंने बताया कि लिवर फेलियर है और कुछ ही देर के अंदर जो है वो उनकी डेथ हो गई। तो ये एक ऐसा दुख है जो आपके दिल में एक बहुत बड़ा सुराख छोड़ जाता है, एक सुराख हो जाता है आपके दिल में, होल आपके हार्ट के अंदर ऐसा होता है जो शायद पूरी ज़िंदगी जो वो आप उससे उसे कवर नहीं कर सकते, रिकवर नहीं कर सकते। बहुत सारे बेशुमार लोग ऐसे होंगे दुनिया में कि जो इस तरह के दुख या इससे भी किसी बहुत बड़े दुख से जो है उनका सामना हुआ होगा तो वो ये जानते हैं कि फिर दिल के अंदर जो सुराख होता है वो कभी भरा नहीं जा सकता। तो ऐसे बहुत सारे व्यूअर्स जिन्होंने थाउजेंड्स ऑफ मैसेजेस मुझे भेजे through social media, through media, through my mobile phone और मेरे कमेंट्स के उसमें जो है वो आते रहे। और उन्होंने जिन लोगों को ये पता चला, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने जब ये हुआ तो उसके दो तीन दिन तक तो बिल्कुल कोई होश ही नहीं था, तो अभी भी नहीं है, लेकिन उसके बाद मैंने दो तीन दिन के बाद वहाँ पर कम्युनिटी में अपने इसलिए लिखा कि मैं जानती थी कि अब मैं एक अरसे तक ये प्रोग्राम जो है ये नहीं कर पाऊँगी, तो मुझे बताना चाहिए, क्योंकि ज़ाहिर है कि जो पूरी दुनिया में आपके फॉलोअर्स हैं वो इस बात का इंतज़ार करेंगे कि ये प्रोग्राम क्यों नहीं हो रहा। तो यही हुआ कि बहुत सारे लोग वीडियोस के जो मैंने पहले की थी उसके नीचे कमेंट्स करते रहे कि क्या हुआ है, लेकिन कम्युनिटी में फिर मुझे ये लिखना पड़ा और मैंने ये बताया कि मैं नहीं कर पाऊँगी और उसकी वजह ये है, जो लोग वहाँ पर देख पाए उन्होंने बहुत सारे मैसेजेस भेजे और हर एक ने अपने अपने तरी, तरीके से जो है वो उसको ये इस इस ऐसे किसी वक्त पर जो लोगों से कहा जाता है वो कहा। और सोशल मीडिया पे जिस जगह पर भी मैंने ये लिखा वहाँ पर भी बेशुमार मैसेजेस आए और लोगों ने अपने गम का इजहार किया। बहुत शुक्रिया, thank you so much आप सबका कि आपने इस मौके पर जो है वो मुझे याद रखा और मेरे गम में जो है वो आप शामिल हुए। अच्छा, अब होता यह है कि हर एक का इसमें करने का स्टाइल जो है वो अपना होता है। कोई किसी तरीके से आपसे ताज़ियत करता है, कोई कुछ कहता है। तो ये बात याद रखिएगा कि ऐसे किसी मौके पर जिसके साथ ये हुआ होता है तो वो दुख कोई और नहीं जान सकता, ये नहीं हो सकता। अगर कोई ये कहता है कि हो सकता है तो नहीं हो सकता ऐसा। आप ये भूल जाएं ज़िंदगी में, क्योंकि वो कहते हैं ना कि शो मस्ट गो ऑन, वो तो ज़िंदगी जो है वो चलती रहती है उसकी जिसके साथ ये हो रहा होता है, जो जाने वाला होता है वो चला जाता है। लेकिन उसमें अगर कोई ये कहे आपसे कि आप कुछ ज़्यादा ये दुख मना रहे हैं या ऐसा जो है वो सबके साथ होता है या इसको जो है सब्र दे, आपको सब्र मिले और कुछ दिन में जो है वो ठीक हो जाएगा, या ऐसा जो है अब इससे निकलने की कोशिश करें या ये, तो ये सब बातें आपको सिर्फ सुननी पड़ेंगी। इसकी वजह ये है कि इसका कोई वो नहीं है, ऑल्टरनेट नहीं है, सिवाय इसके कि वक्त जो कि सबसे बड़ा मरहम रखने वाला होता है वो मरहम रखिए और ये ज़ख्म जो है वो मुंदमिल हो जाए, जो कि नहीं हो सकता और नहीं होगा। आपकी कहते हैं कि जो ग्रीफ की स्टेजेस हैं अगर आप उसको भी देख लें तो आमतौर पर ये कहा जाता है, जब आप इसकी सर्च करें आपको पता चलेगा कि सिक्स मंथ से वन ईयर तक या टू ईयर तक, छः महीने से दो साल तक।
जो नॉर्मल ग्रीफ की बात की जाती है from six months to two years तक की ग्रीफ रहता है, जिसमें आहिस्ता आहिस्ता छः महीने के बाद आपको थोड़ा सा आप ठीक होना शुरू होते हैं और फिर इस तरीके से जो है वो दो साल में आपका वो फिर आप नॉर्मल लाइफ जो है बिल्कुल गुजार रहे होते हैं। लेकिन मैंने आपको ये कहा कि ये नॉर्मल ग्रीफ की बात है। जिस दुख की मैं बात कर रही हूँ कि एक ऐसी अचानक जवान मौत इतने किसी आपके जब करीबी की हो तो वो नॉर्मल नहीं होता। उसके लिए आपको इससे कहीं ज़्यादा टाइम लगता है और ये भी कहा जाता है कि ये भी हो सकता है कि डेकेड्स तक रहे। लेकिन ये बात बिल्कुल अपनी जगह पर कि इसके जो ये स्टेजेस हैं इसमें आप एक दुख का होता है, गम का होता है, फिर उस एक एंगर का होता है, एक आपके अंदर एक गुस्सा और नाराज़गी होती है। वो इस वजह से कि आप कहते हैं कि सब कुछ होने के बावजूद किसी को ना बचाया जा सके या पता ही ना चले और इस तरह हो जाए और ये क्या हो जाए। आप किसी का इलाज करवाते हैं, किसी को लेकर जाते हैं अस्पताल, उसका महीनों तक या सालों तक वो होता रहता है, कुछ भी हो सकता है, उस पर आप कहते हैं चलें अपनी सी कोशिश हमने कर ली, आपको इत्मीनान होता है, सेटिस्फेक्शन होती है कि पूरी कोशिश कर ली, ठीक है, अब वो जो है वो एक टाइम था, वो हो गया, यही टाइम आना था। लेकिन ऐसे उसमें कि जिसमें आप कुछ कर ही ना पाएँ तो आप कहते हैं कि ये तो मैं कुछ मतलब ये क्या हुआ, ये कैसे हो गया, ये हुआ क्या? आपको उस पर पहले यकीन नहीं आता, फिर यकीन आता है तो इतना बड़ा झटका होता है कि आप उससे निकलने के काबिल नहीं होते और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता एंगर की तरफ आप जाते हैं और फिर आप उसके बाद डिप्रेशन की तरफ भी जा सकते हैं। तो ये बात याद रखिएगा कि अपने आप को आप डिप्रेशन की तरफ नहीं लेकर जाएं, बल्कि उससे निकल के जो है आपको ज़िंदगी की तरफ आना ही पड़ता है। ज़िंदगी बहुत ज़ालिम है और बहुत क्रूअल है, उसकी तरफ आपको वापस आना ही पड़ता है, इसके अलावा कोई चारा नहीं होता, क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी चलानी होती है और आपकी ज़िंदगी के साथ और बहुत सारी ज़िंदगियाँ जुड़ी हुई होती हैं जिनको आपने लेकर चलना होता है। अब ये जो ये मैं बातें कर रही हूँ, ये भी हो सकता था कि मैं बड़ा एक सिंपल सा एक ऐसा प्रोग्राम आपके सामने कर देती कि जिसमें कहती कि ये हो गया और इस तरीके से जो है जनाब सबका शुक्रिया और ये कि ये बस कुछ बातें कर देते हम और कुछ अपनी मेमोरीज शेयर कर देती, ये कर देती। लेकिन इस पे मैं ये प्रोग्राम इसलिए कर रही हूँ कि बेशुमार लोग दुनिया में ऐसे होंगे कि जो सेंस ऑफ लॉस है उनके अंदर बहुत ज़्यादा होगी और वो उससे शायद निकल ना पाते हों। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि हम जो अपनी पॉलिटिक्स पे प्रोग्राम्स करते हैं और बहुत सारा इस तरीके के प्रोग्राम्स करते हैं, उसमें हम कोई एक प्रोग्राम वीकली या मंथली कोई ऐसा करें कि जिसके ऊपर हम कोई ऐसा टॉपिक लें इस तरह का जो कि चेंज टॉपिक है, मुख्तलिफ है टॉपिक ये, इस तरह के और बहुत सारे सेंस ऑफ लॉस, किसी के साथ ऐसा कोई ग्रीफ है, कोई कोई अपनी बहुत ज़्यादा जो है जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी में ऐसा खला पैदा हो गया है। आ, ये जो मैं बात कर रही हूँ, जैसा मैंने पहले कहा कि बेशुमार लोग ऐसे होंगे कि शायद उनके इससे भी ज़्यादा, तो इसमें ये कहा जाता है कि जो औलाद का दुख है वो बहुत ज़्यादा होता है, सबसे बड़ा दुख होता है। इसके अंदर मैं देख रही थी, मैंने इस सिलसिले में जब ये वक्त आता है किसी पे तो वो फिर बहुत सारी लोग जंगलों में निकल जाते हैं, खाक छानते हैं दर दर की कि किसी तरीके से उनको चैन आ जाए। तो इसमें आप जब सर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो 21 21 इयर्स तक के जो उस एज में जो लोग अपनी जान से चले जाते हैं तो क्योंकि उनका डायरेक्ट उनके माँ बाप के साथ एक ऐसा कर्मा बना होता है, कार्मिक इंप्रेशंस होते हैं कि वो सबसे ज़्यादा दुख होता है, जो पीछे रह जाते हैं उनको, उससे बड़ा दुख जो है वो नहीं हो सकता। जो कहा जाता है कि औलाद का सबसे ज़्यादा दुख होता है, उसको कोई रुनाना बंधन इस तरीके से भी ये बोला जाता है। और भी इसमें बहुत सारी, जब आप इसको देखेंगे इस टॉपिक को तो आपको पता चलेगा कि चीज़ें हैं। तो उनका दुख जो है वो बहुत ही बड़ा, ज़ाहिर इससे भी बड़ा होता होगा। आ, ए, मुझे याद है जब एपीएस का सानिया हुआ था आर्मी पब्लिक स्कूल का, तो उस वक्त भी आंसू जो है वो नहीं रुक रहे थे। इसकी वजह ये कि वो भी बच्चों की जो थी वो सानिया था, उनके पर वो गुजरी थी। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है अपनी जगह पर। इसमें अब जब आप और भी बहुत सारी चीज़ें देखते हैं तो आपको पता चलता है, कोई ये कहता है कि लाइफ जो है, ये जो बात कही जाती है कि ये डेथ है, नहीं है ही नहीं। कहते हैं लाइफ की कोई डेथ नहीं है, ये ख़त्म नहीं होती। अब लाइफ वो उसको कहते हैं कि एक कोई कहता है उसको सोल, कोई एनर्जी, कोई कॉन्शियस, कि वो तो कायम रहता है, वो तो ख़त्म ही नहीं होता। ये तो सिर्फ बॉडी है, ये तो आपका जिस्म है जो कि चला जाता है, बाकी आपकी रूह या एनर्जी या आपका आ, आ, जो भी आप उसको बोलते हो अपने उसमें, वो तो वैसे ही रहता है। फिर कोई ये कहता है उसकी रीइंकार्नेशन की बात करता है। और इस तरह के ये टॉपिक इतना वास्ट है, इतना बड़ा टॉपिक है कि आप इसको जब इसके ऊपर बात करना शुरू हो और आपके पास इसकी नॉलेज हो, जिन लोगों के पास होती है, तो वो बहुत सी बात कर सकते हैं इसके ऊपर। तो क्यों ना हम अपने प्रोग्राम्स में कोई एक ऐसा प्रोग्राम भी स्टार्ट करें कि हम इस तरह की भी उसके ऊपर जो है वो बात कभी करें और करनी जो कुछ भी कहना चाहें अपने, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई दुख गम, वैसे तो कभी खुदा ना करे कि आए या हो, लेकिन ज़िंदगी है तो ज़िंदगी में जो है वो कहते हैं कि कीमत चुकानी पड़ती है। मैं देख रही थी कि लीना ने सही ये भेजा, बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ कहा, लेकिन उसने जो है वो ये कहा कि grief never ends but it changes, it's a passage not a place to stay. Grief is not a sign of weakness nor a lack of faith, it is the price of love. ये प्राइस ऑफ लव है, ये सही बात है। एक तो ये कि नेवर एंड्स, कभी ख़त्म नहीं होता, जो सुराख हो गया उसको भरा नहीं जा सकता। और ये एक पैसेज है, ये कोई जगह नहीं है कि जहाँ पर आप ठहर जाएं, आपको आगे जाना ही जाना है। और फिर उसमें यह है कि इसको ये वीकनेस भी नहीं है, इसको वीकनेस भी ना बनाएं और ना ही इसको अपना फेथ बनाएं, बल्कि ये आपसे प्यारों का ही, आपका वो प्यार है, आपकी वो मोहब्बत है, चाहे आपका माँ चली गई हो, आपका बाप चला गया हो या आपका भाई चला गया हो, कोई भी गया हो, उसका, उसकी जो मोहब्बत आप उससे करते थे, ये उसकी आपको कीमत चुकाना पड़ रही है। मुझे लगता है कि ये ऐसा ही है, ये सही बात है कि आपको उस मोहब्बत की कीमत चुकाना पड़ती है जो आप किसी के साथ करते हैं कि जब वो चला जाता है तो आपको वो अजियत बर्दाश्त करना पड़ती है। वैसे तो आप इसको दो तरीके से ले सकते हैं। कभी मुझे ऐसा लगता है कि जो कुछ होता है सब कुछ वो बेचारे चले जाने वाले के साथ होता है, खोता तो वो सब कुछ है, उसकी ज़िंदगी चली जाती है। लेकिन कभी ऐसा लगता है कि नहीं, वो एक बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी जगह पर गया है और एक ऐसी जगह से, ऐसी दुनिया से वो एक ऐसी दुनिया में चला गया है जो बहुत ही शानदार है और जिसके चेहरे पर आखिरी वक्त में स्माइल हो, मुस्कुराहट हो, तो वो यकीनी तौर पर ऐसी ही किसी दुनिया में गया होगा। और फिर जो चलते फिरते चला जाए, वो भी है ना कि कुछ लोग कहते हैं कि ओहो जवानी में जो मौत आ गई, लेकिन आप ये देखें कि कुछ लोग, मैं देख रही थी अभी कि एक जो former Dutch prime minister 94 years की एज में, उन्होंने और उनकी बेगम ने जो है वो अपने आखिरी वक्त में जब वो 94 इयर्स के हो गए तो वो जो यूरोपियन कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ पे यूथेनेसिया एक वो है कानून है कि जिसमें वो खुद से जहर देकर जो है वो कहते हैं कि मार दिया जाए, तो उसमें उनको इजाज़त होती है कि हाँ ऐसा किया जा सकता है। तो वो दोनों मियाँ और बीवी ने उस एज में जो है, क्योंकि उनके पास कुछ रह नहीं गया था करने के लिए और बहुत ही ज़्यादा वो ओल्ड हो गए थे, तो उन्होंने कहा कि उनको ये दे दिया जाए और इस तरीके से उन्होंने अपनी आखिर में जो है जान ले ली। तो ये समझ में ना आने वाली बात है। कोई ये कहेगा कि वो ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी थी जो कि 94 इयर्स में वो इस तरीके से हुई, और भी बहुत सारे ऐसे कि जो बहुत बीमार रह के लेकिन एक लंबी उम्र गुजार के जाते हैं। और कोई ये कहेगा कि नहीं, जवान मौत के जो खुद चलता फिरता जो है खुद ही अस्पताल जाए, कोई बीमारी भी ना हो, जिसने कभी जो है वो सिगरेट भी ना पी हो, कभी शराब भी ना पी हो, इसके बावजूद पता ही चले कि लीवर फेल हो गया। तो जो चलता फिरता चला जाए और किसी को उसकी देखभाल भी ना करनी पड़े और उसको बेड पे भी ना पड़ना पड़े, बिस्तर पे, तो वो ज़्यादा अच्छी है मौत। मेरा ख्याल है कि कोई भी अच्छी नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि हर एक का जो है वो अपना देखने का नुक्ता नज़र है, इसको आप जैसे भी देखना चाहें, लेकिन जैसा मैंने कहा कि आप कुछ भी शेयर करना चाहें तो इसके नीचे जो है वो कमेंट्स आप वीडियो के नीचे कर सकते हैं। और जिस तरह ये भी मैंने कहा the show must go on, show को तो जारी रहना होता है, जब तक ज़िंदगी है तब तक आ, शो जारी रहता है और हमारा शो भी जारी रहेगा। और हम अब अपने शो को जो है दोबारा से रीस्टार्ट करते हैं और और भी जितनी खबरें हैं जो भी है वो आपके सामने प्रोग्राम्स ज़रूर मैं आइंदा आने वाले दिनों में जो है वो पेश करूँगी। और इस सिलसिले में कोई भी कुछ कहना चाहे, बल्कि आखिर में मैं ये कहूँगी कि अगर जिस तरह मैंने कहा कि किसी ऐसे टॉपिक पर हम बात किया करेंगे, तो अगर आपको कोई ऐसा टॉपिक हो तो आप ज़रूर टॉपिक भी शेयर कीजिए। आप इस सिलसिले में अगर समझते हैं कोई एक्सपर्ट है उससे बात की जा सकती है, आप वो भी बताइए, चाहे वो किसी भी इस आ, सोच से रिलेटेड, यानी ये एक मुख्तलिफ़ तरह की फ़िलासफ़ीज़ हैं, कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, आप एनर्जी, सोल, कार्मिक इम्प्रेशंस री और पता नहीं क्या क्या इस सिलसिले में जो पूरी दुनिया में जो इस वक्त चल रहा है, बहुत कुछ ये एक वास्ट टॉपिक है। इसके ऊपर ये इस इस तरह की किसी भी फ़िलासफ़ी पे आप चाहते हैं कोई हम प्रोग्राम किया करें तो उस पर आप एक्सपर्ट का नाम भी ज़रूर रखिएगा, आपको उनका कोई नंबर पता है जिससे राब्ता किया जा सके। बहुत सारे लोग बता देते हैं कि जनाब ये नाम है, वो बाज़ औक़ात एक्सेस में नहीं होता कि हम उन तक जो है वो पहुँच सकें तो आप वो भी बता सकते हैं, हम ज़रूर उसके ऊपर बात करेंगे। आप कुछ कहना चाहते हैं तो आप अपने वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट्स दीजिएगा, क्योंकि ये ज़रा एक डिफरेंट तरह की वीडियो है। कभी मैंने इस तरह की कोई यानी कि पर्सनल जो बात है हम अपने प्रोग्राम्स में करते नहीं, हम तो ख़बरों पे बात करते हैं। तो मैंने कोशिश की है कि मैंने आप तक जो है ये प्रोग्राम मैं पहुंचा सकूं। बड़ा मुश्किल था ये प्रोग्राम करना, पहला एक प्रोग्राम, लेकिन पहला प्रोग्राम करना ही पड़ना था, उसी के बाद हम अगला प्रोग्राम कर पाएंगे। तो इजाज़त दीजिए, ज़िंदगी है तो दोबारा भी आपसे मुलाकात है और आपसे मुलाकात रहेगी। इजाज़त दें।